जी हाँ दोस्तों, अगर आप अपना पुराना mobile बेचकर एक नया mobile खरीदना चाहते हैं तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना। और यहाँ पर आपको कोई भी डाउन पेमेंट देने की ज़रूरत नहीं है। मैं आपको अपना पुराना mobile बेचकर एक नया mobile कैसे खरीदते हैं उसका पूरा लाइव प्रोसेस बताने वाला हूँ। दोस्तों, आजकल हर कोई अपना नया mobile जो खरीदना चाहते हैं, लेकिन वो सोचते हैं कि इस पुराने mobile का क्या किया जाए। अगर आप अपने किसी फ्रेंड्स को या अदर को बेचते हैं तो वो इतना प्राइस नहीं दे पाते या वो पुराने mobile ख़रीदना ही नहीं चाहते हैं। तो दोस्तों, इसमें आपको चिंता करने की कोई बात नहीं है। आप आसानी से ही ऑनलाइन flipkart पर अपने पुराने mobile को बेच सकते हो और एक नया mobile ले सकते हो। इसके लिए आपको एक छोटा सा प्रोसेस ऑनलाइन ही करना पड़ता है। वो कैसे करना है उसकी जानकारी मैं आपको आगे वीडियो में देने वाला हूँ। जब आपके पास न्यू mobile आ जाएगा उस समय आपको जो है अपना पुराना mobile डिलीवरी बॉय को देना होगा और उसके बदले में आपको जो है साथ में सौ रुपया भी देना पड़ेगा ताकि वो आपके पुराने mobile को कंपनी को वापस रिटर्न कर सके। पुराना mobile बेचकर नया mobile कैसे खरीदना है इसके लिए आप इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। और अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें। मैं इस वीडियो पर सिर्फ 50 लाइक का टारगेट रखता हूं। आशा करता हूं आप इस 50 वाले टारगेट को ज़रूर पूरा करेंगे। और अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को साथ में ज़रूर प्रेस करें ताकि आपको आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलती रहे। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, इसके लिए सबसे पहले आपको आ जाना है यहाँ पर flipkart की वेबसाइट पर, या आप इसके लिए एप्लीकेशन भी डाउनलोड कर सकते हैं। एप्लीकेशन डाउनलोड करने के लिए आप प्ले स्टोर से आप एप्लीकेशन डाउनलोड कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर आपको साइनअप कर लेना और लॉगिन कर लेना। और तो यहाँ पर सबसे पहले आपको जो भी mobile आप खरीदना चाहते हैं उसके लिए आपको यहाँ पर सर्च कर देना है। यहाँ पर आपको स्क्रीन पर वो mobile मिल जाएगा। तो यहाँ पर मैंने ये mobile सेलेक्ट कर दिया है। सेलेक्ट करने के बाद आपको फ्रेंड्स क्या करना पड़ता है, यहाँ पर सबसे पहले आपको फीचर्स इसके देख लेने हैं। उसके बाद इसकी प्राइस आपको देख रहे हैं यहाँ पर दस हज़ार चार सौ निन्यानवे है। और यहाँ पर आपकी एक ऑप्शन आ जाएगा बाय विथ एक्सचेंज। अगर आपकी ये ऑप्शन नहीं आ रहा है तो आप दूसरा mobile ले सकते हैं, लेकिन सभी mobile में ये ऑप्शन अवेलेबल है। तो यहाँ पर सिंपल से आपको जो है यस पर क्लिक कर देना है। और फ्रेंड्स, अगर जो भी आप पुराना mobile बेचना चाहते हो उसके लिए आपको है जो अपने पुराने mobile को चार्जर से हटा देना है, यानी कि उस समय चार्ज नहीं करना है। उसके बाद यहाँ पर आपको यस कर देना है। यस करने के बाद आप जो भी पुराना mobile बेचना चाहते हैं उसका यहाँ पर आपको मॉडल सेलेक्ट कर देना है। अब जैसे कि मेरे पास Redmi Note 8 Pro है तो यहाँ पर जो है मैं उसका जो मॉडल सेलेक्ट कर देता हूँ। मॉडल सेलेक्ट करने के लिए यहाँ पर देख सकते हैं आप Redmi Note 8 Pro अभी यहाँ पर मुझे मिल जाएगा। तो यहाँ पर Redmi Note 8 Pro ये पड़ा, यहाँ पर इसको सेलेक्ट कर देना। आपका जो भी mobile है इसके अंदर सारी ब्रांड के यहाँ पर कंपनियों के नाम आपको मिल जाएंगे। जो भी है उसको यहाँ पर सेलेक्ट कर देना है। उसके बाद यहाँ पर आपको नेक्स्ट कर देना है। नेक्स्ट करने के बाद यहाँ पर आपको I M E I number आपको डालने हैं। ये नंबर कैसे लेने, तो आप सिंपल सा अपने mobile में जाकर ये डायल कर दे स्टार हैच जीरो सिक्स हैच, ये आप डालोगे तो आपके पास जो है ये नंबर आ जाएंगे। उन नंबर को यहाँ पर सिंपल सा जो है यहाँ पर पेस्ट कर देना है। तो मेरे पास जो है mobile के अंदर मैंने ये डायल करके E M I I M E number डाल दिए हैं। तो यहाँ पर अगर आपको ये नंबर नहीं मिल रहा है तो आपको फिर से ट्राई कर देना। आपके पास यानी कि आपको कॉल नहीं करना है, सिर्फ आपको डायल करना है। डायल करते ही वो नंबर आपके स्क्रीन पर शो हो जाएंगे। तो फिलहाल मैंने अपने नंबर यहाँ पर डाल दिए। डालने के बाद आपके पास एक ऑप्शन आएगा वेरीफाई का। तो जैसे ही आप वेरीफाई का ऑप्शन आएगा तो यहाँ पर आप सिंपल से आपको वेरीफाई कर देना है। करने के बाद आपको सिंपल से आपको नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। बस फ्रेंड, इसके लिए इसका इतना ही प्रोसेस करना है। अब आपको पता चल जाएगा। अब जो यहाँ पर जो मुझे mobile, जो मेरा mobile है वो पाँच हज़ार पाँच सौ पचास रुपये में यहाँ पर ये बेच रहा है, यानी कि आपको इतना प्राइस आपको यहाँ पर मिलेगा। इसके लिए यहाँ पर आपको कंफर्म एक्सचेंज पर क्लिक कर देना है। क्लिक करते ही आपके सामने एक रिजल्ट आ जाएगा। इसमें आपको लिखा होगा जो आप नया mobile लेना चाहते हो उसकी जो प्राइस है उसमें से ये कट जाएगी प्राइस। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर सिंपल सा मैं यहाँ पर बाय नाउ पर क्लिक कर देता हूँ और फिर आपको बताता हूँ कि ये जो दस हज़ार चार सौ निन्यानवे वाला mobile है वो मुझे कितने में पड़ता है। तो यहाँ पर मैंने बाय नाउ पर क्लिक कर दिया है और उससे पहले आप जो है फीचर्स अगर देखना चाहते हैं और यहाँ पर आपको पिन कोड नंबर डालना ज़रूरी है। अगर पिन कोड नंबर नहीं डालोगे तो वो जो एक्सचेंज वाला ऑफर है वो कहीं कहीं जगह पर नहीं अवेलेबल होता है, तो इस कारण आपको पिन कोड डालना है। तो यहाँ पर सिंपल से आप देख सकते हो अभी जो यहाँ पर दस हज़ार चार सौ निन्यानवे वाला mobile है वो सिर्फ मुझे पड़ रहा है पाँच हज़ार गुण पचास रुपये में, यानी कि जो मैं अगर mobile यहाँ पर सेल करूँगा तो वो पाँच हज़ार पाँच सौ रुपये में सेल हो जाएगा। तो यहाँ पर आपको सिर्फ पे करने पड़ेंगे पाँच हज़ार गुण पचास, लेकिन आपको जो है ये कैश ऑन डिलीवरी ही पे करने हैं। अगर आप कैश ऑन डिलीवरी करना चाहते हैं तो यहाँ पर कैश ऑन डिलीवरी की सुविधा उपलब्ध है। जैसे ही डिलीवरी बॉय आपके लिए आपके पास जो ये mobile आएगा तब आपको अपना पुराना mobile दे देना है और न्यू mobile आपको ले लेना है और साथ में आपको सौ रुपया और पाँच हज़ार गुण पचास रुपये भी देना पड़ेगा। ये मैंने जस्ट आपको एग्जाम्पल में आपको बताया। अब आप कौन सा mobile लेना चाहते हैं, अगर इससे महंगा लेना चाहते हैं तो वो आपकी मर्जी, उसके हिसाब से आपको पेमेंट देना पड़ेगा। तो यहाँ पर सिंपल से आपको जो है पेमेंट पर क्लिक कर देना है। पेमेंट पर क्लिक करने के बाद अगर यहाँ पर कैश ऑन डिलीवरी है, ईएमआई पर भी है, नेट बैंकिंग है, क्रेडिट कार्ड है, पेटीएम वॉलेट से दे सकते हैं, यूपीआई से दे सकते हैं। तो कैश ऑन डिलीवरी करते हैं। इसके लिए यहाँ पर आपको जो है यहाँ पर अंक दे रखे हैं चार सौ चौरानवे, ऐसे आपके भी अंक आ जाएंगे, वो आपको डालकर सीधा आपको कंफर्म पर क्लिक करना है। जैसे क्लिक करोगे तो आपका ऑर्डर प्लेस हो जाएगा। प्लेस होने के सात दिनों के अंदर जो आपका mobile, जो आपके न्यू mobile आपके ऑर्डर दिए हुए एड्रेस पर आ जाएगा। तो उस समय आपको अपना पुराना mobile दे देना है, वो अपने आप पैकिंग करके जो है वापस कुरियर को रिटर्न कर देंगे, अपनी कंपनी को रिटर्न कर देंगे। उसके लिए आपको सौ रुपये एक्स्ट्रा देना पड़ता है। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आया तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।